हे व्हाट्सअप गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास में कोई ऐसी पुरानी शर्ट है जिसे आप लोग पहनना पसंद नहीं करते हैं, पर आज से आप उस शर्ट को पहनना शुरू कर देंगे, क्योंकि आज मैं आपको 5 सिंपल शर्ट के ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आप किसी भी शर्ट को पहनकर Stylish दिख सकते हैं। नो मैटर भाई कि आपकी शर्ट किस कंपनी की है, वो कितने रुपए की है, भाई किसी से कोई मतलब नहीं है। कोई भी सिंपल सी शर्ट हो, नॉर्मल सी शर्ट हो, आप उसे पहनकर भी Stylish दिख सकते हैं। नंबर 1 जो ट्रिक है, आपको अपनी शर्ट को ना हमेशा टक इन करके नहीं पहनना है और ना ही भाई हमेशा ओपनली करके पहनना है, आपको थोड़े अलग स्टाइल में पहनना है। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा ना, आपको सबसे पहले अपनी शर्ट को इस तरह से पकड़ना है और फिर आपको गिग लाइन को मेंटेन करना है। मतलब कि जो आपकी शर्ट के बीच की गिग लाइन होती है वो आपके बेल्ट के बक्कल के ऊपर आनी चाहिए और फिर आपको अपनी शर्ट को थोड़ा सा फोल्ड कर देना है अंदर की तरफ अपने बेल्ट के बक्कल में इस तरह से, ठीक है। अब आगे का आपको ऐसा रखना है। उसके बाद में आपको अपनी शर्ट के साइड के पार्ट को पकड़ना है इस तरह से, दोनों तरफ से इतना इतना पार्ट आपको ले लेना है और फिर उसको हल्का सा फोल्ड करना है साइड में। उसके बाद में आपको इसे भी अपने बेल्ट के अंदर कर देना है। अब इस ट्रिक से भाई आपके दो फायदे हैं। पहले तो भाई आप Stylish दिखेंगे, आप थोड़े से अलग दिखेंगे, क्योंकि जितने भी बंदे होंगे वो भाई सिंपल सी शर्ट पहने होंगे या फिर वो टक इन करे होंगे या फिर वो ओपनली पहने होंगे, पर आप थोड़े से अलग दिखेंगे। और इसका दूसरा जो फायदा है वो है कि अगर आपकी शर्ट थोड़ी सी लूज है और आपको अर्जेंटली कहीं जाना है, उस वक्त आपके पास में इतना ज्यादा समय नहीं है कि आप टेलर के पास में जाके अपनी शर्ट को फिट करा लें, तो आप इस तरह से करके जा सकते। दूसरी जो ट्रिक है ना भाई, उसमें आपको करना क्या है ना, आपको अपनी जो शर्ट का आगे का पार्ट होता है आपको उसे पकड़ना है और फिर से आपको सेम वही गिग लाइन को मेंटेन करना है। उसके बाद में आपको अपनी शर्ट को जीन्स के अंदर कर लेना है, ठीक है। आगे का पार्ट आपको जीन्स के अंदर कर लेना है। उसके बाद में अपनी शर्ट को थोड़ा सा खींचना है इस तरह से, आपको इतना कर लेना। और आपकी जो शर्ट का पीछे का पार्ट होगा, साइड का पार्ट होगा, आपको उसे ऐसे ही छोड़ देना है। आपको इसमें एकदम फंकी लुक दिखेगा, आप थोड़े से फंकी दिखोगे, सेक्सी दिखोगे। नंबर 3 जो ट्रिक है, ये बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है और ये उन लोगों के लिए ना भाई जो थोड़े से सेक्सी दिखना चाहते हैं। अब इसके लिए आपको करना क्या है ना भाई, आपकी जो शर्ट के बटन होते हैं वो आपको ऊपर के दो बटन खोल कर रखने हैं। अब एक जो गले वाला बटन होता है आप उसको तो खोल कर रखते ही होगे और उसके जो नीचे वाला बटन है आप उसको भी ओपन करके रख। और अगर आप जिम वगैरह जाते हो, आपका चेस्ट वगैरह थोड़ा सा अच्छा है, तो आप एक और बटन नीचे का खोल सकते हो। भाई कसम से बहुत सेक्सी लगोगे, बहुत गजब लुक आएगा। नंबर 4 है भाई आपके शर्ट के स्लीव्स। अब मैंने बहुत से बंदों को देख रखा है वो सिंपल सा फोल्ड कर लेते हैं अपनी स्लीव्स को और भाई उनका जो फैब्रिक होता है वो यहाँ पर बहुत ज्यादा इकट्ठा हो रहा होता है, वो बहुत ही ज्यादा खराब दिखते हैं। तो आपको अपने शर्ट को कुछ इस तरह से फोल्ड करना है। सबसे पहले आपको अपने शर्ट के फैब्रिक को थोड़ा सा लंबा फोल्ड कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में एक और थोड़ा सा फोल्ड कर, ऐसा करने से क्या होगा ना, आपकी जो शर्ट का यहाँ पर फैब्रिक इकट्ठा होता है वो भी नहीं होगा। और दूसरी बात भाई, ये थोड़ी सी क्लीन दिखेगी, थोड़ी सी Stylish दिखेगी, क्योंकि ये अलग से ऊपर जो फैब्रिक आ रहा है ये आपको थोड़ा सा Stylish दिखाएगा। और भाई इसका तीसरा जो फायदा है वो है भाई जब भी आपको अपनी स्लीव्स को नीचे करना है तो आप इस तरह से नीचे कर सकते हैं, ये एक बार में नीचे आ जाएगा और आपकी शर्ट की जो प्रेस होगी वो भी खराब नहीं होगी। नंबर 5 है भाई आपके कॉलर। अगर आपके कॉलर नीचे पड़े होंगे या फिर उनके ऊपर प्रेस नहीं होगा तो भाई आप कितनी मर्जी अच्छी शर्ट पहन लो, उसको किसी भी तरह से स्टाइल कर लो, पर वो आपके ऊपर खराब ही दिखेगी। क्योंकि भाई जो कॉलर वाला पार्ट होता है ना वो सबसे पहले दिखाई देता है, क्योंकि जो भी बंदा आपसे मिलेगा वो सबसे पहले आपको फेस को देखेगा और फेस के साथ में भाई जो ये एरिया होता है, आपकी नेक का एरिया, आपके शर्ट के कॉलर का एरिया, ये सबसे पहले दिखाई देता है। तो आपकी जो कॉलर होनी चाहिए वो एकदम से क्लीन होनी चाहिए, उसके ऊपर प्रेस होना चाहिए और वो एकदम से ऊपर खड़ी होनी चाहिए। अब इसके लिए मैं आपको एक सिंपल हैक बताता हूं। आपको करना क्या है ना, आपको सिंपली हेयर स्ट्रेटनर लेना है, उससे आपको अपनी कॉलर को इस तरह से स्ट्रेट कर लेना है और फिर आप देख सकते हैं आपकी कॉलर सीधी खड़ी भी रहेगी और इसके ऊपर प्रेस करने की भी जरूरत नहीं होगी। अब ये एक हेयर स्ट्रेटनर दोनों चीजों का काम कर देगा। आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको इन 5 ट्रिक में से कौन सी वाली सबसे ज्यादा अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना।